पाकिस्तान में इन दोनों लगातार हमले बढ़ रहे हैं। इसी साल एक के बादी कई हमले हुए, जिनका निशाना आम लोगों से लेकर सुरक्षा बल तक सभी बने। क्यूं बढ़ रहे हैं ये हमले? कौन-कौन से संगठन है इसके लिए जिम्मिदार? क्या तहरी के तालिबान पाकिस्तान या फिर इस्लामे के स्टेट या फिर कुछ ने संगठन? क्या पाकिस्तान में बढ़ते हैं इन हमलों से भारत को भी सावधान रहने की जरूरत है? बीते कुछ महीनों के दौरा जिस तरह ये चरमपंथी गतिवीदियां बढ़ी हैं वो क्या इशारा कर नहीं है? एक तरफ आर्थिक मुश्किल से जूच रह पाकिस्तान है और दूसरी तरफ राजनीतिक और अस्थिरता भी है पाकिस्तान में इस साल चुनावी होने माले हैं और उस पर मुश्किल बढ़ा रहे हैं वहां होने वाले ये चरमपंथी हमले तो आखिर पाकिस्तान में ये हो क्यों रहा है और इन हमलों में पुलिस और सुरक्षाबलों को खास दोर पर निशाना क्यों बनाया जा रहा है अभी हाली में खैबर पक्तूनखा में एक रैली पर हुए हमले में 44 लोगों की मौत हुई, 100 से जादा लोग घायल हुए वहां जमियत उलिमाए इसलाम यानी जे यू आई एफ की एक रैली में ये हमला हुआ आया पर पहुँचा तो बहुत बूरा सुरत है आलता, लोग के लाशी पढ़े थे, लोग के चीख ही मार रहे थे ये धमाका ऐसे वक्त में हुआ था जब जमियत उलिमाए इसलाम के जो जमात है, वो यहां पर वरकर्स कन्वेंशन मुनाकित कर रही है पाकिस्तान में इस साल के आखर में चुनाओ होने वाले हैं, जिसके लिए बज़ौड इलाके में ये रैली हो रही थे जिसे निशाना बना कर ये हमला हुआ, माना जा रहा है कि इस हमले का जम्मदार इसलाम एक स्टेट का लोकल ब्रांच है और TTP यानि की तहरी के तालिबान ने भी इसके निंदा की है, हलांकि हाल के महीने में हुए जादा तर हमलों के जिम्मदारी TTP नहीं ली थी जानकारों के मताबक जुलाई के महीने में ही टी-टी-पी ने लगभग सत्तर हमले किये जिन में जाधा तर सुरक्षा बलों को निशाना बनाया गया इस साल के शिरुवात में खैबर पक्तोंखा सूबे की राजधानी पेशावर में एक मस्जिद को निशाना बना कर आत्मगाती हमला किया गया इसमें कई लोगों के मौत हुई थी इस हमले की जिम्मेदारी तहरी के तालिबान ने ली थी फरवरी में भी हतियारों से लैस टी टी पी चरम पंतियों ने कराची पुलिस प्रमुक के कारयाले पर धावा बोला और अप्राल महीने में क्वटा के कंधारी बाजार में हमला हुआ पाकिस्तान के अख़वार दडान के रिपोर्ट के मताबिक 18 जून 2022 से 18 जून 2023 तक यानी सिर्फ एक साल में इस प्रांट में 665 आतन के हमले हुए जिन में 15 आतमगाती बंविस फोट भी शामिल थे तो आखिरकार खैबर पक्तून खा इलाके में ही हमले क्यों हो रहे हैं दरसल खैबर पक्तून खा प्रांट की सीमा अफगानिस्तान से लगती है पाकिस्तान के बौर्डर इलाकों में तहरी के तालिबान काफी एक्टिव है ये ग्रुप अफगानिस्तान के तालिबान से अलग है लेकिन उसी के जैसी विचारधारा रखता है पाकिस्तान में TTP के हमले खासतोर से तब से बढ़े हैं जब साल 2021 से पड़ोसी देश अफगानिस्तान में तालिबान सत्ता परकाबिस हुआ है पिछले साल यानि साल 2022 के नवंबर महीने से TTP ने पाकिस्तान सरकार के साथ किया हुआ सीजफार का करार तोड़ दिया और तब से हमले और बढ़ा दिये 2021 में TTP संगठन ने पाकिस्तान में 282 हमलों को अंजाम दिया वहीं साल 2022 के केवल जनवरी महीने में हमलों की संक्या 42 थी लेकिन ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान में हमलों को सिर्फ TTP अंजाम दे रहा है Islamic State of Iraq and Levant Khorsan यानि ISILK भी यहां हमले करता है तालिबान इस संगठन को अपना प्रमुख प्रतिद्वन्दी मानता है और खबरों के मताबिक Al-Qaeda भी यहां फिर से मजबूत होने की कोशिश कर रहा है UN के एक रिपोर्ट के मताबिक तालिबान के चरम पंथी संगठन Al-Qaeda और TTP के साथ रिष्टे मजबूत बने हुए है इसके साथ ही TTP अफगानिस्तान के तालिबान के साथ दे मिलकर पाकिस्तान में हमले कर रहा है इसके अलावा भी जानकार मानते हैं कि कई और चरम पंथी संगठन पाकिस्तान में फिलहाल एक्टिव है इस समेथ पाकिस्तान के अंदर लगबग साथ से आठ अतानिकवादी ग्रूप हैं, जो एक्टिव हैं, सबसे पहले तालिबान है, जो अफ़णस्तान में हैं, लिकिन पाकिस्तान लिके खिलाफ हो गया, फिर अल-काइदा है, IS-IS है, इसके इलावा है, बनुस्तान लिबरेश पर क्या पाकिस्तान में बढ़ रहे हैं, सिर्दर्द हैं, क्या भारत को भी इस से सावधान रहना चाहिए, UN के एक रिपोर्ट में कहा गया है, कि अफ़गानिस्तान में इस वक्त जो शरंपंथी संगठन सक्रिय हैं, वो कई पडूसी देशों के लिए खत्रा बन सकते हैं. यानि पडूसी मुल्क पाकिस्तान में जो हो रहा है, उससे सीमा पार के देशों को भी सावधान रहने के जरूरत है.